Suzlon Energy share price Bharat की प्रमुख ग्रीन एनर्जी कंपनियों में से एक है, जो मुख्य रूप से पवन ऊर्जा उत्पादन में कार्यरत है। ये कंपनी न केवल देश में बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुकी है। हाल ही में Suzlon Energy Share Price ने कर्ज मुक्ति की दिशा में बड़ी उपलब्धि हासिल की है, जिससे निवेशकों का विश्वास और भी मजबूत हुआ है। यहाँ पर सुजलॉन एनर्जी का Share 2025 में कहां तक जा सकता है और कंपनी पर कितना कर्जा है के बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है। Suzlon Energy Share Price का प्रदर्शन। Suzlon एनर्जी का हालिया प्रदर्शन काफ़ी सकारात्मक रहा है। पिछले पाँच वर्षों में कंपनी ने लगभग 2126 प्रतिशत का रिटर्न दिया है। कंपनी ने अपने संचालन में भी सुधार किया है और मुनाफे की दिशा में बढ़ रही है। वित्त वर्ष 2023 में सुजलॉन ने 1400 करोड़ रुपए का राजस्व अर्जित किया और इसमें भविष्य के ऑर्डर भी तेजी से बढ़ रहे हैं, जिससे कंपनी का विकास सुनिश्चित हो रहा है। मार्केट कैप एक लाख दो हज़ार छः सौ नौ करोड़ रुपए। Share प्राइस पचहत्तर दशमलव आठ रुपये, बावन वीक हाई चौरासी दशमलव चार रुपये, बावन वीक लो इक्कीस दशमलव सात रुपये। एक महीने का रिटर्न नौ दशमलव एक एक प्रतिशत, एक साल का रिटर्न दो सौ आठ दशमलव तीन पाँच प्रतिशत, पाँच साल का रिटर्न दो हज़ार एक सौ छब्बीस दशमलव चार सात प्रतिशत। कर्ज मुक्ति की दिशा में कदम। सुजलॉन एनर्जी का कर्ज मुक्ति की दिशा में उठाया गया कदम कंपनी के लिए एक बड़ा मील का पत्थर है। कंपनी ने 9000 करोड़ रुपए से अधिक कर्ज को चुकाकर अपने वित्तीय ढांचे को मजबूत किया है। इससे सुजलॉन की वित्तीय स्थिति में काफ़ी सुधार हुआ है और अब कंपनी अपनी विकास योजनाओं पर बेहतर तरीके से ध्यान केंद्रित कर सकती है। 2025 में Share प्राइस की संभावनाएं। विशेषज्ञों के अनुसार Suzlon Energy Share Price के Share प्राइस में आने वाले वर्षों में और भी वृद्धि देखने को मिल सकती है। 2025 तक कंपनी का Share नब्बे रुपये से सौ रुपये के बीच पहुंच सकता है। इसका मुख्य कारण कंपनी के मजबूत ऑर्डर बुक, कर्ज मुक्ति और बढ़ती ग्रीन एनर्जी की मांग है। इसके साथ ही सरकार द्वारा अक्षय ऊर्जा क्षेत्र को मिलने वाले समर्थन का भी Suzlon Energy Share Price पर सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। Suzlon Energy Share Price ने अपने कर्ज को कम कर वित्तीय स्थिति को बेहतर किया है, जिससे कंपनी का भविष्य उज्जवल दिख रहा है। 2025 तक कंपनी के शेयरों में और भी बढ़ोतरी की उम्मीद की जा रही है, जिससे ये निवेशकों के लिए एक आकर्षक विकल्प बन सकता है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।